मित्रों जय माता दी, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगे। मित्रों, वर्ष 2025 में gudi padwa kab hai, जानिए सही दिन व तारीख क्या है, पूजा करने का शुभ मुहूर्त कब है, puja vidhi क्या है और प्रतिपदा तिथि कब शुरू होगी, कब समाप्त होगी, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, gudi padwa चैत्र मास की शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि को मनाया जाता है। इस दिन हिंदू नव वर्ष की शुरुआत होती है। हिंदू धर्म में gudi padwa का विशेष महत्व है। मान्यता है कि भगवान ब्रह्मा जी ने आज के दिन ही सृष्टि की रचना की थी। gudi padwa का पर्व मुख्य रूप से महाराष्ट्र में हिंदू नववर्ष के आरंभ की खुशी में मनाया जाता है और देश में अलग-अलग जगहों पर इस पर्व को अलग-अलग नामों से मनाया जाता है। इस दिन महाराष्ट्र में लोग गुड़ी लगाते हैं, इसलिए यह पर्व gudi padwa कहलाता है। गुड़ी लगाने के लिए एक बांस लेकर उसके ऊपर चांदी, तांबे या पीपल का उल्टा कलश रखा जाता है और सुंदर कपड़े से इसे सजाया जाता है। फिर गुड़ी को काठी, नीम की पत्ती, आम की डंठल और लाल फूलों से सजाया जाता है और गुड़ी को किसी ऊंचे स्थान जैसे कि घर की छत पर लगाया जाता है ताकि उसे दूर से भी देखा जा सके। कई लोग इसे घर के मुख्य दरवाजे या खिड़कियों पर भी लगाते हैं। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2025 में gudi padwa kab hai, तो आपको बता दें कि वर्ष 2025 में gudi padwa 30 मार्च दिन रविवार को मनाया जाएगा। प्रतिपदा तिथि शुरू होगी 29 मार्च 2025 को शाम चार बजकर उनतीस मिनट पर। प्रतिपदा तिथि समाप्त होगी 30 मार्च 2025 को दोपहर बारह बजकर इक्यावन मिनट पर।